अब सुनो भाई, डेली का रूटीन सुनिएगा। सुबह चार बजे यार अपने आप आंख खुल जाती है। कुछ बच्चों के ऐसे भी सवाल थे, कुछ ने ये पूछा हुआ था, अच्छा आप में से कितने ऐसे हैं जो सुबह पाँच बजे उठते हैं? सच्चाई से बताना, झूठ कोई भी नहीं बोलेगा। देखो होता क्या है ना, आप जब पूछते हो कि मैम आप चार बजे कैसे उठ जाते हो, जब आप सोने जाओ ना और आपके दिमाग में दस चीज़ें चल रही हों, आपको पता है कि यार कल सुबह मुझे उठ के ये काम करना है एंड this is mandatory, बहुत ज़रूरी काम है, अगर मैंने ये काम नहीं किया तो मेरा तो नुकसान भले ही ना हो लेकिन बाकी लोगों का नुकसान हो जाएगा। जब बैक ऑफ द माइंड आपके ये चल रहा होता है ना, लिटरली बता रहे हैं, आपकी आंख अपने आप खुल जाएगी, आपको अलार्म की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आपको ठानना पड़ेगा, उसको अपने अंदर कहीं ना कहीं आपको उतारना पड़ेगा। ऐसा नहीं है वहाँ सोए पड़े, अलार्म बजा, टिक से स्वाइप मारा फिर सो गए, फिर दस मिनट बाद बजा, फिर स्वाइप मारा फिर सो गए, वो काम नहीं चलेगा। लाइफ में अगर स्ट्रगल किया है तभी आपको सक्सेस मिलेगी, चाहे कोई कितना भी क्यों ना हो। एलन मस्क बार बार देख रहे हो नंबर वन पे बंदा पहुंच रहा है तो तुमको क्या लग रहा है वो बैठे बैठाए पहुंच रहा है क्या नंबर? आपके लिए भी ज़रूरी है। तो न्यूज़पेपर पढ़ना होता है। इसके बाद में पाँच बजता है तो फिर पाँच बजे भाई एक कॉफ़ी की ज़रूरत होती है। आप तो जानते ही हैं कि कॉफ़ी के बिना तो दिनचर्या कैसी रहती है, हैं कैसे मोटिवेट करते हैं, बताते हैं बताते हैं। तो जो पाँच बजे का समय होता है ना, उसमें कॉफ़ी की ज़रूरत होती है। तो कॉफ़ी आ जाती है सामने। अब ये कॉफ़ी कहाँ से आती है भाई सामने, अपने आप थोड़ी ना बनकर आएगी, कोई ना कोई तो आपका बैकहैंड होता ही होता है। तो ये कौन होती है? हमारी माता जी होती हैं। तो आप लोगों के साथ में भी ऐसा होता है क्या, एग्जामिनेशन टाइम पे ऐसा होता है कि नहीं होता है कि बच्चा पढ़ाई कर रहा है और उसके बाद में पढ़ाई करते करते ऐसे ऐसे करके झपकियाँ आ रही होंगी, है ना, और बस फिर सामने अगर चाय का प्याला या फिर कॉफ़ी आ जाए तो मज़ा ही आ जाता है। ऐसा होता है कि नहीं होता है? हाँ या ना, जल्दी बताओ। अरे बता रहे हैं तुमको, तो बस एक ही चीज़ पूछनी है। ओके, इसके बाद में छः जब बजता है तब तक आपकी प्रेजेंटेशन रेडी हो जाती है। फिर अगला क्लास होता है सात बजे, राइट। सात बजे आपका मेन सेशन रहता है। इस क्लास के जस्ट बाद में, जस्ट बाद में आपका पेड क्लास का लेक्चर होता है जो कि नौ बजे से रहता है। आप ये मान के चलो कि साढ़े ग्यारह बजे तक बैक टू बैक क्लासेस रहते हैं, उसमें कोई भी चेंजेस कभी नहीं होता। और मेरी हमेशा कोशिश होती है कि हर एक क्लास जो है वो आपका टाइम पे स्टार्ट किया जाए, और ये हम हमेशा करते हैं। इसके बाद में थोड़ा सा इधर उधर भाई ऑब्वियस सी बात है, थोड़ा कुछ खाएंगे पिएंगे, और उसके बाद में फिर बारह जैसे ही बजता है ना, फिर दिमाग में घूमना शुरू होता है कि भाई कल के लिए क्या पढ़ाना है, फिर उसके बारे में सोचते हैं। ऐसे सोचते सोचते फिर दो बज जाता है, फिर दो बजे क्लास होता है, फिर पौने तीन बजे थोड़ा सा सोना बहुत ज़रूरी है। लाइफ में देखो एक चीज़ हमेशा याद रखना, आप कितना भी काम क्यों ना कर लो, कितना भी काम क्यों ना कर लो, लेकिन काम के साथ साथ जब तक आपकी बॉडी को रिलैक्स नहीं मिलेगा तब तक कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि एक लिमिट के बाद ना चीज़ें जो हैं वो दिमाग में जाना बंद कर देती हैं, ठीक है। अच्छा, पर इसके बाद में थोड़ा सा नींद ज़रूरी होती है, और फिर चार बजे से आप जानते हैं बैक टू बैक क्लासेस फिर हो जाते हैं। तो this is a schedule. But रात में जो सोने का समय होता है वो ग्यारह बजे मेरे फ़ोन का नेट ऑफ हो जाता है, कोई कितना भी मैसेज क्यों ना करे, फिर भैया मेरे को कुछ सुनाई नहीं देता, क्योंकि एक लिमिट के बाद में मेरा जो दिमाग है ना वो काम करना बंद कर देता है, ठीक है। अच्छा।